मेरे बच्चो गरुद्ध पुरान का नाम आप सबने जरूर सुना होगा। ये विश्णु पुरान का एक हिस्सा है। इसमें भगवान विश्णु और पक्षियों के देवता गरुद्ध के बीच हुए समवाद का जिक्र किया गया है। इस ग्रंथ में मृत्यु के बाद होन की ग्रंथ में दिया गया है। इस ग्रंथ का एक भाग पूर्ण रूप से कर्मों के लिए दी जाने वाली सजाओं पर आधारित है। आईए आपको बताते हैं इसमें दी गई सबसे भयावस्ताओं के बारे में। लेकिन बेटा पहले कमेंट में हर हर महादेव लिखकर उन नर्क में मारते हैं। अगर वो बेहोश हो जाते हैं तो उनके होश में आने के बाद फिर उन्हें पीटा जाता है। अंधतम्त्रसम। गरुद्ध पुरान के अनुसार नर्क का ये हिस्सा उन पती या पत्नियों के लिए होता है। जो अपने पती या पत्नी के साथ तब त पत्ति नर्क ही रहते हैं जब तक उनके पास पैसा और खुशी रहती है। इसमें भी तमिस्रम जैसी सजा देने का प्रावधान है। रौरावम। ये साजा उन पापियों के लिए है जो दूसरों की दौलत पर एश करते हैं और उनकी खुशियां छीन लेते हैं। ऐसे पा पत्तन में गरम तेल डाल कर तला जाता है। काला सुत्रम। ये सजा उनके लिए होती है जो अपने बध्धे बुजर्गों का सम्मान नहीं करते। इन पापियों को नर्क की आग में डुबाया जाता है। ऐसा तब तक किया जाता है जब तक उनकी खाल न निकल जाए। अस अंधकूपम ये उन लोगों के लिए होता है जो बुरे स्वभाव के होते हैं और उनको अच्छे लोगों को परेशान करने और सताने में बहुत मज़ा आता है। इसमें पापियों को ऐसे कुए में डाल दिया जाता है जिसमें कई कहतरनाग जानवर और सांप होते हैं। त प्रीमी भोजनम ऐसे लोग जो दूसरों को बस स्वार्थ के लिए इस्तिमाल करते हैं उन्हें ये खौफनाक सज़ा दी जाती है। ऐसे लोगों को नर्क में कीडे और सरी स्रिप जिन्दा ही खा जाते हैं। उन्हें इस नदी से होकर गुजरना पड्डे एचता है। ऐसा माना जाता है कि ये सबसे खतरनाक सजा है। इस वैतर्णी नदी में मानव शरीर, उनकी खोपधियां, कंकाल और खून और कई गंदी चीजें पड़ी रहती हैं। इसमें लोगों को ये सारी चीजें खानी भ जाल दिया जाता है। अविची. जो लोग जीवों के मान्स का और उनके शरीर का व्यापार करते हैं, उन्हें यहां लाया जाता है और कुछ राक्षसी जीव उन्हें जिन्दा खा जाते हैं। गरुद पुरान के इन सजाओं पर यकीन कर लिया जाए, तो जरूर ही दुनिया से पाप मिट जाएंगे। इन जाएंगे जाएंगे।